स्योग से तरकार बड़ेगी, इपर जिताओं, बिधान समय जपाताओं, बाकिया काम मैं अपने आप देखना जानताओं, मैं अंगर इतना हुसला और ताकत है, आप लोगों का स्योग और आधिरवाद मुझे मिल जाता है, तो मैं इनको सरसा जूँगा जो बड़े-बड़े सब्सक्राइब करें और घंटी वाला बटन जरूर दवाएं, तो मैं आप लोगों के अंदर आया करके सुनाते हैं, कि हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया, मैं पासंदेरा जानता हूं साथियों पहुत, लेकिन मों कभी मन सूगा तब सूना, मैं तब आपको मों का मिलेगा सब्सक्राइब करें और घंटी वाला बटन जरूर दवाएं, ताकि हर ख़बर मिले आपको सबसे पहले मैं संदीप सिंग पखाड़ा, S.V. News इंडिया सच्चा वाकिया, जैसा कि आपको पता है हमारी चुनावी यात्रा चल रही है, उसी चुनावी यात्रा के दोरान आज हम खड़े हैं, हिसार के कहें या नलवा हलके के कैमरी गाओं के अंदर, नलवा हलके के कैमरी गाओं के हमारे साथ मुझूद है, रन सिंग पवार जी, जिनका चुनाव परचार करने का तरीका वो सबसे अलग अनूठा है, आज आप देख भी रहे हैं, वो सिर्फ बाइक पर चुनाव परचार करते हैं, आईए उन से जानते हैं किस परकार से वो चुनाव परचार करते हैं, और और किया किया कारिय लेकर कि वो राजनीति में आए हैं उनका राजनीति में आने का मकसद क्या है और किस प्रकार से वो लोगों से जुड़ने का काम करते हैं आज हम बैठ करके Learning से बातचीत करते हैं चलिए देखते हैं तो Learning रनसी पवार जी हमने आपका जो चुनाव परचार करने का तरीका बहुत ही अलग है सबसे हटके हैं वो हमने देखा भी है आप बाइक पे भी चुनाव परचार करते हैं रेडियो लोगा करके और जो सैंकिल पे भी चुनाव परचार करते हैं और खुद खड़े होगे रेडि में रहे हैं उन्होंने जो जनता का बजट था वो अपनी तिजोरियां बरिये उनके पास पैसा है मेरे पास में कोई पैसा नहीं है ज्यादा मैं कोई खर्चा नहीं करना चाहता है दूसरा जो भी उमिदवार खर्चा करता है किसी भी तरह से वो आम जनता पे कहीं नहीं तो ज़्यादा से ज़्यादा कम से कम खर्चा हो इसके लिए मैं चुनाव परचार में ज़्यादा गाड़ियों का इस्तेमाल नहीं करता ज़्यादा तेल नहीं पूंकता ज़्यादा लोगों को लेकर के नहीं चलता या ज़्यादा परचार सांगरी में जो है यूज नहीं कर रहा हूँ तो बाइक एक सादन है, बाइक कम थेल पीता है, अकेला चलता हूँ, लोगों के अंदर अगर मुझे जरूर्ट पड़ती है तो बाइक लेकर के चलता हूँ, नहीं तो मैं साइकल पे भी परचार करता हूँ, और जहाँ ज़्यादा भी जरूरत ना हो, तो मैं बिभा करने का आपकी आवाज उठाने का तो आपको जिताया जा सकता है। तावार साभ एक बात और जाना चाहेंगे कि आपने राजनीती में आने का और विधान सवार चुनाव लड़ने का जो नीर्णे किया वो क्यों किया। देखिए सर हम आम जनता के जनता से उटके राजनिती में आया हूँ तो हमने देखा है कि लोगों को जो हक मिलना चाहिए वो हक मिली निरा गड़ी नाड़ी और धरमसाड़ा उमोएं लोगों को जो है ये लोग जो राजनिती के लोग हैं सरकार में बैठी लोग हैं ये नहीं कर पाते, तो लोगों को जो हक मिलना चाहिए, जो भागीदारी हर चीज में मिलनी चाहिए, वो नहीं मिल पाती, तो मैं उस भागीदारी को सुनिस्चित करने के लिए भी लोगों को जो हक मिलना चाहिए, उसको सुनिस्चित करने के लिए ही राजनिती में आया हूँ, क तो उन पैसे का सही इस्तेमाल हो, आम जनता के अंदर विकास पेदा हो, विकास हो, तो इस बात को लेकर कि मैं राजनीती में हूँ. परवार साब एक बात और जाना चाहेंगे, कि राजनीती में नलवा हलके की बात की जाये, तो बहुत से बड़ी बड़ी दोत और राष्टिय पार्टिया हैं, चाए बीजेपी हो, चाए कांगरेस हो, और भी दूसरे दल हैं, और भी बड़े बड़े घराने कहें, या जो अपने दिखाने से आम आदमी चुनाओ नहीं जिताता, उन लोगों को विश्वास होना चाहिए अपने उमीद्वार में, कि ये आदमी जो हम चुनाओ में वोट देने वाले हैं, जिसको जिताने वाले हैं, वो अपने आपकी बातों पर खरा उतरेगा, इन लोगों को जित में रहा हूं, लोगों की जन सेवा के कारें में भी बड़ी वागिदारी में ने दी है, तो अब जो मुझे पूरे अलके के अंदर नलवा अलके में, पूरे वरकों से, किसी हर वरक से जो है, पूरा सईयोग मिल रहा है, और जित के कगार पे हैं, और ये नलवा अलका पूरा जीत के ही रहेंगे, और दूसरा, अब जो समर्थन मुझे मिल रहा है, पर तेक गाओं में मैं जाता हूं, दोरे पे जाता हूं, जहां भी मेरे पास चाहिए सादन कम हैं, तो भी लोग कहते हैं कि आपको पूरा से योग समर्थन हमारी तरफ से आशिरवात मिलेगा, कहीं न कहीं बात की जाएं, तो राजनीती के अंदर पैसे की पावर भी जरूरी होती है, क्योंकि जब तक आपके पास पैसा नहीं होगा, तो समगरी जुटाना, और कारे करना वो सब पोसिबल नहीं हो पाता, तो इस सारे चीज़ को जुटाने के लिए आपको पैसा कहां स कर रहे हैं, सामगरी भी उपलब करवा रहे हैं चुनाओ के लिए, और कहे भी रहे हैं कि आपको अपने कदम मत रोके, आपको जो चाहिए, जा आम जनता मुझे जो है सियोग कर रही है, जो चीज मुझे चाहिए, वो लोग मुझे सियोग कर रहे हैं कि भी आपको क्या चाह है लोग मुझे मेरे जैसे कंडिडेटर को चाहते भी हैं कि वे ऐसा वेक्ति चुन करके मैदान में आना चाहिए लेकिन यह नहीं कह सकते हैं निश्ची तोर पे कि वे हमें कितना बोट मिलेगा वो तो आपको 24 तारिक को जब मत्दान हो जाएगा 21 को 24 को काउंटिंग होगी त जो जनता की मूल बूताऊ सकता हैं यह सरकार उनको भी पूरा करने में फेल सापित हुए है अगर वेक्ति के पास में सबसे बड़ा मुद्दा यह रहता है कि अगर रोजगार वेक्ति को मिल जाता है तो वेक्ति अपने सारे कारे उनसे रोजगार के माध्यम से जो आउंदनी होती उससे जो है सारे काम अपनी निकाल लगता है लेकिन सरकार जो है अपनी नागरिकों को जो सरकार की जिम्मेवारी है रोजगार देने में पूरन तपेल है दूसरी बात आती है शिक्ष्या की और स्वास्थे की शिक्ष्या का जो दाइरा है शिक्ष्या का जो मानलो भी जितनी होनी चाहिए नागरिकों के अंदर वो समान रूप से नहीं मिल रही है अगर जब तक सिक्षा समान रूप से नहीं मिलेगी नागरुकों में समान तक है से हम संबह हो सकती है सिक्षा के तरफ पे तो समान तानी चाहिए जब अगरीब का बेटा हो जब अमीर का बेटा हो एक समान सिक्षा लागू होनी चाहिए सब के लिए दूसरी बात है स्वास्थे की चाहे वह गरीब है चाहे मीर है अपने नागरिकों की पूरी जिम्मवारी सरकार की होनी चाहिए वो चाहे प्राइवेट होस्पिटल में अपना इलाज कराए चाहे सरकारी होस्पिटल में करवाए उसका सारा कर्चा जो है बेहन जो है सरकार को करना चाहिए ये कुछ मुद्दे हैं दूसरा है आर्थिक तोर पे बागिदारी का जनता का जो सिस्टम है वो ये होता है कि बोट के लियाज से पूरे नागरिक देश के बराबर है सविधानिक तोर से तो वो आर्थिक अदार पे समान तक क्यों नहीं ला रही सरकार सबको आर्थिक तोर पे भी समान होने चाहिए ये कुछ मुद्दे लेकर के मैं चुनाव मेदान में उतरा हूँ दूसरा जो बिजलि पाणी जो सरकार को देनी चाहिये आम जनता को उससे भी जो है वो भी आम जनता को पूरी नहीं मिल रिया प्रडविर जी आप से जाना चाहेंगे हमने इतने चुनाव परचार देखा है लेकिन आपका चुनाव सबसे हटके है चुनाव परचार करने का तरीका हमने देखा है आप बाइक पे भी चुनाव परचार करते हैं सैंकिल पर भी चुनाव परचार देखा है